बिसमे लाइबर रहीम असलाम वालेकूम मेरे प्यारे प्यारे वीवर्स को रमजान की करीम की बहुत ज्यादा मुबारक बाद और आप सब के साथ मिलाई हूँ आज रमजान में चटपड इसी बूंदी की चाट की रेस्पी जो देखने में जितनी यम्मी लग रही खाने में इतनी ही मज़दार और डिलीशिस बनके त्यार हुई थी आप लोग रेस्पी को जरूर ट्राइब करना सो वीवर्स मेरे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ऐसी पसंद आती है तो लाइक और शेर भी कर दिया करें मुझे आपकी कामेंट्स का इंतजार चैनल के तो उसको कर लिया था को चल equipment कर लिया था कर सकती है इसके बाद इसमें में डैस कि आट किया था जो आपके साथ शेयर करोंगी बूंधिया ली थी जो होमेड बूंदियां आती है बजारे रेडियमिट वह लेकिमने पानी में नेम घरम पानी में सोक लिए और वह भ चोप कर लिया था इसके बाद इसमें दो कब जितना ऐड़ी चाहिए ठोड़ा सा पिले इसमें एड्ट करने के बाद मिक्स कऱोंगी उसके बाद इसके नियुक्ता चाहिएक आपको बताती जाओंगी मेरे स्टाइल में इस तरह से बनाई थी आप लोग किस तरह से बनाते हैं मुझे अपनी रेस्पी जरूर बताना कमेट्स में इसके अंदर में एट करूंगे हरी मिर्चे थोड़ी सी में इसमें रेड चीली पॉडर हाफ टेबले स्पून इसमें एट किया था इमली का परबेट करने के बाद धो कर फ्रेश के हुई धनी की पतिया में इसके अंदर एट की हैं उसको मिक्स करूंगी इसमें दही में थोड़ी टीबले स्पून में चीनी एट की थी थोड़ा सा सूइट है दही ताके जो यह खटाई और हम चाट मसाला डाल रहे हैं इसका जो टेक्स है वह बैलंस हो जाए अच्छी तना से मिक्स करने के बाद हम इसमें सर्विंग डिश में निकाल रही हूं तो मैं इसको मट्टी की प्याले में सर्फ करूंगी दही बूंदी चाट को और देखें कितनी जल्दी बनके त्यार हुई है उपर से हम इसके नमक और चीनी डाल के बनाया था इसको एट कर देंगे उपर से हम इसके अंदर स्प्रिंकल करेंगे खटी मिठी इमली की चटनी जो मैंने होममेट बनाई थी इसकी रेस्पी भी मेरे पास मौझूद है आप चाहें तो इसका लिंग में डिस्क्रप्शन में देदूंगी त दनीय की पत्ती और कुछ ट्रेमाटर के क्यूब्स फिर लोड कराऊंगी मसदार नई रेस्पी के साथ रेस्पी देखने का शुक्रिया अल्हा आफेस्ट थैंक्स वर वाचिंग रमजान की बहुत मुबारत उन्माटर के बहुत मुबारत